आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Diffuse type of nervous system is seen in, यहाँ पे बोला गया है जो diffuse type of nervous system होता है वो कहाँ दिखाई देते हैं। तो बेसिकली डिफ्यूज टाइप के nervous system हम लोग कहते हैं कि ये primitive kind of nervous system होते हैं। और डिफ्यूज का मतलब होता है कि यहाँ पे नेटवर्क यानी नेट टाइप ऑफ नर्व्स दिखाई देते हैं और बहुत ही प्रिमिटिव क्रीचर में ये चीज दिखाई देता है। तो बेसिकली हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है हाइड्रा, ये क्या होता है, ये है एक सदस्य जो कि नीडरिया में पाए जाते हैं और इनके अगर हम लोग अंदर के स्ट्रक्चर्स या फिर nervous system को देखें तो वो ऐसे क्रिस क्रॉस स्ट्रक्चर्स, ऐसे नेट जैसे स्ट्रक्चर्स फॉर्म करते हैं और इसी चीज को diffuse type of nervous system भी माना जाता है। इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो हाइड्रा हो जाएगा। नेक्स्ट है प्लेनेरिया। तो प्लेनेरिया में कैसे दिखाई देते हैं, तो प्लेनेरिया जो है ये आते हैं प्लेटी हेलमिंथ के अंदर में। और प्लेटी हेलमिंथिस में अगर हम लोग देखें अच्छे से तो जो इनका नर्व स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, वो एक्चुअली ऐसे लैडर लाइक होता है, जहाँ पे न्यूरॉन्स जो है या फिर नर्व्स जो है वो ऐसे करके अटैच रहते हैं। इसलिए इनमें जो nervous system पाया जाता है वो हम लोग कहते हैं ladder like nervous system. Next है कॉकरोच जो कि आर्थ्रोपोडा में आता है और इनके nervous system अगर देखें तो इनमें होता है गैंग्लियोनेटेड nervous system. नर्व के एंड्स में गैंग्लियंस जो होते हैं वो ऐसे डॉटेड स्ट्रक्चर्स में पाए जाते हैं और यही चीज कॉकरोचेस में भी दिखाई देता है। अर्थवर्म में भी वैसे ही लैडर लाइक सिस्टम पाया जाता है। इसी वजह से जो हमारा करेक्ट आंसर होगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन वो हो जाएगा हाइड्रा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।